दोस्तों आयूर्वेद के अनुसार कुछ प्रयोग ऐसे हैं कि जिनसे हमारे शरीर पर विशेश प्रभाव पड़ता है। पंद्र ग्राम शेहद मिलाकर प्रातः व्यायाम के बाद पी लें। इसके पश्चात दो घंटे तक कुछ न लें। हरे आवलों के मौसम में निरंतर डेव दो महीने तक इसे लेते रहने से काया पलट जाती है। आईए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे के कुछ और स्वा शरीर को अतिरिक तूर जा दे। शरीर को फूर्तिला, चुस्त, रोगमुक्त रखने के लिए एक चमच आउलावर शेहद का मिश्रन जरूर खाएं। यह शरीर को रोगों, विकारों, सक्रामन से बचाने में सुरक्षा कवच की तरह काम करता है। 3. गैस, कबज, पाचन, विकार मिटाए। पेट की पाचन से संबंदेत हर समस्याओं जैसे खाना सही तरह से नहीं पचना, पेट में गैस बनना, भूख न लगना, कबज रहना, खटे डकार आना इत्यादी सभी विकारों में आवला शेहद मिश्रन में चुटकी भरहजव आखों की जलन ठीक करने में सहायक है 5. आवला शेहद रक्त बढ़ाएं रक्त की कमी दूर करने में आवला शेहद सक्षम है यह आयरन प्रोटीन, विटामिनस और मिनरलिस का रिच भंडार है आवला और शेहद से रक्त बढ़ाने वाले कई टॉनिक बनाई जाते हैं 6. फ्रिदय रखे स्वास्त शेहद आवला कोलेस्टरॉल नियत्रम करने में सक्षम है शेहद आवला सेवन रक्त को पतला और धम्नियों को सुचारू करने में सहायक है यह उच्छ रक्तचाव, अस्थमा घात, फ्रिदय विकारों को घटाने में फाइदे मंद है तो दोस्तों यह था आज का हमारा वीडियो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वाटसेप, फेस्बुक और मैसेज के जरिये शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी इस नुस्खे को अच्मा सकें और उनकी जिन्दगी में भी खुशियां बनी रहें तो दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक आप अपना और अपने चाहने वालों का ध्यान रखना और उनसे बहुत प्यार करना क्यूंकी जिन्दगी बहुत अन्मोल है इसे यू ही न गवाएं थैंक यू